इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ट्रिकसेंट 15 टैबलेट एक दवा है जिसे anticoagulantia, blood thinner, यानि की खून पतला करने की दवा के नाम से जाना जाता है. यह खून के ठक्के बनना की रोकथाम और इलाज करने में मदद करता है. इसका इस्तिमाल stroke और hot attack के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है. यह आपकी टांगों, फेफ़डों, मस्तिश्क और hot की नसों में कलोट बनने से रोकता है और उनका इलाज करता है. रिकसेंट 15 टेबलेट को सामाने तोर पर अनियमित hot rhythm यानी की atrial fibrillation वाले मरीजों में कलोट बनने की रोकथाम करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है. यह उन लोगों में ठक्के होने के जोखिम को भी कम करता है जो घुटने या कूले के प्रतिस्थापन की सरजरी करा चुके हैं. इसे भोजन के साथ लेना चाहिए और हर दिन एक ही समय पर लेना बहतर होता है. आपको इस दवा को कई वर्षों तक कुछ मामनों में तो जीव खून के ठक्के की एक संरचना के जोखिम पर डाल सकता है. आप अपनी लाइफ स्टाइल में बदलाव करके जैसे की धूंडपान न करना, स्वस्ट डाइट खाना, नियमित रूप से व्यायाम करना और जरूरत पढ़ने पर वजन घटा कर अपने लिए खून का ठक्का जम को तुरंत बताएं. Do not take this medicine if you have severe kidney or liver problems, if you are currently bleeding or if you are taking other medicines to reduce blood clotting. इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको स्तनपान नहीं कराना चाहिए. अन्या anticoagulant से विपरीत, इस दवा को लेते समय एक regular blood taste, यानि की PTINR, की आवशकता नहीं होती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell icon पर क्लिक करें. और all notification को क्लिक करें. धन्यवाद.